हेलो दोस्तों, कैसे भाई आप सभी, कैसे हैं आप सभी? आज हमारी पहली क्लास देखो Pipe and tanki की दूसरी क्लास शुरू हो चुकी है, जिसमें आज हमें सीखना बहुत ही शानदार सा पार्ट 2 है भैया, ये पार्ट 2 है। पहली क्लास इससे पहले हम सीख चुके हैं, ठीक है। तो क्लास शुरू करते हैं Pipe and tanki की क्लास नंबर 2, ठीक है। तो जल्दी से एक बार वीडियो को फटाफट सब लोग शेयर कर दीजिए, सबको बता दीजिए कि शुभम सर की क्लास आ चुकी है। आवाज आ रही है, voice is audible, everything is fine, okay let's start. Class शुरू करते हैं भैया, ठीक है। देखिए ध्यान से, पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया है कि दो Pipe ए और बी एक टैंक को 24 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं, दोनों एक साथ खोले जाते हैं, परंतु 8 मिनट के बाद पहली टंकी को बंद कर दिया जाता है, तो टंकी को पूरा भरने में कितना समय लगेगा? और ये ऑप्शन दे रखे हैं। बहुत ही प्यारा और बहुत ही शानदार सा सवाल है। देखो लगाएंगे इसको एकदम अच्छे से, यहां से देखो, यहां पे समझो ध्यान से कि एक ए नाम का टैब है, ए नाम का टैब है जो इसको 24 मिनट में फिलअप कर सकता है, फिलअप कर सकता है यानी कि पॉजिटिव देंगे। एक बी नाम का टैब है, बी नाम का टैब है जो इसको 30 मिनट में फिलअप कर सकता है, फिलअप कर सकता है, इसका मतलब पॉजिटिव देंगे। बताओ इन दोनों का टोटल वर्क कितना आएगा? 120 यूनिट एलसीएम लेंगे तो यहां से उनकी इफिशियंसी हम निकाल लेंगे। बताओ इफिशियंसी कितनी आ जाएगी? 24 से 5 बार और 30 से ये 4 बार, इफिशियंसी इनकी आ गई 5 और 4 की। अब यहां से देखो क्या कह रहा है कि दो Pipe एक टैंक को 24 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं, दोनों Pipe को एक साथ खोला जाता है, परंतु 8 मिनट के बाद पहली टंकी को बंद कर दिया जाता है, मतलब पहले Pipe को बंद कर दिया जाता है, टंकी नहीं पहले Pipe को, ठीक है ना, पहले Pipe को 8 मिनट के बाद बंद कर दिया जाता है, तो दूसरा Pipe, तो टंकी को पूरा भरने में दूसरा Pipe समय लेगा, कितना समय लेगा ये आपसे बोला है। अब यहां से देखो दो तरीके हैं लगाने के। पहला तरीका समझो, आपको ये तरीका मैंने टाइम एंड वर्क में सिखाया है, आपको मैंने हमेशा से बताया कि टाइम एंड वर्क का ही कॉपी पेस्ट चैप्टर है ये पूरा का पूरा। टोटल काम बताओ, यहां से टोटल काम बताओ, तो टोटल काम आप कहोगे सर जो टोटल काम है वो 120 यूनिट है। कितना है? 120 यूनिट है, यही तो है टोटल काम, यही है ना टोटल काम। अब इस 120 यूनिट को कौन कौन कर रहा है, तो समझो ध्यान से, कह रहा है कि दोनों ने एक साथ मिलकर काम करना शुरू किया, दोनों ने दोनों टाइप Pipe को एक साथ खोला गया, मतलब A plus B pipe को एक साथ खोला गया। 8 दिन के बाद पहली Pipe को बंद किया गया है, मतलब 8 मिनट के बाद, सॉरी देखो ये पूरा जो कॉन्सेप्ट होता है ना वो टाइम एंड वर्क का ही चलता है, तो मेरा दिमाग भी पूरी तरह से टाइम एंड वर्क में ही चल रहा है। तो 8 मिनट की बात करते हैं, 8 मिनट में बताइए कितना भर देगा? ए और बी मिलके 1 मिनट में कितना भर रहे हैं, 5 और 4 मिलके 9 भर रहे हैं, तो 8 मिनट में ये देखो 5 4 मिलके 9 यूनिट भर रहे हैं, 9 लीटर पानी मान लो 1 मिनट भर रहे हैं, तो 8 मिनट में कितना भरेंगे? 1 मिनट में 9, तो 8 मिनट में 9 8 72 यूनिट भर देंगे। यहां से यहां तक आपका 72 फील हो गया। कितना बचा? 120 था, यानी 28 इधर और 20 उधर, मतलब कि 48 यूनिट अभी भी रिमेनिंग है। 48 यूनिट क्या है, अभी भी रिमेनिंग है। इसको कौन करेगा? आपसे कह रहा है कि पहले Pipe को बंद कर दिया जाता है, यानी कि जो ए नाम का Pipe था यहां पे क्लोज कर दिया गया, ए नाम का Pipe यहां पे क्लोज कर दिया गया, ए नाम का Pipe आपने क्लोज कर दिया तो बी बचा हुआ है। बी इस 48 यूनिट को भरेगा। बी की एफिशिएंसी कितनी है, 4 की, तो 4 के हिसाब से उसे कितना मिनट लग जाएगा, 12 मिनट का समय लग जाएगा। यानी बी को शेष कार्य, शेष पानी को भरने में 12 मिनट का समय लगेगा। देखो Pipe एंड टंकी बहुत ही इजी चैप्टर होता है। क्यों? Pipe एंड टंकी उसी को आता है जिसे टाइम एंड वर्क नाम का चैप्टर आता है। अगर आपको टाइम एंड वर्क नाम का चैप्टर आता है तो आपको समझिए Pipe एंड टंकी भी बहुत अच्छे से आएगा, क्योंकि उसी का ये कॉपी पेस्ट चैप्टर होता है। बात समझ में ना, उसी का कॉपी पेस्ट चैप्टर होता है, पूरा कॉन्सेप्ट उसी का लगता है। और ये कॉन्सेप्ट आपने टाइम एंड वर्क में सीखा है, तो जो बच्चे मेरी टाइम एंड वर्क की क्लास नहीं देखे हैं वो जाके देखे टाइम एंड वर्क की क्लास, क्योंकि दूसरे क्लास में मैंने ये आपको पढ़ाया है कि कैसे ये होता है, कैसे फिलअप करते हैं, कैसे उसको क्या करते हैं, कैसे कोई काम छोड़ के चला जाता है। मैंने आपको तब भी बताया था कि टाइम एंड वर्क नाम का चैप्टर पूरी तरह से कॉपी पेस्ट होता है। बात समझ में ना, जैसे आप टाइम एंड वर्क में जितने कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपको Pipe एंड टंकी में भी नजर आते हैं। बात समझ में आ रही? तो Pipe एंड टंकी में आपको इतने सारे कॉन्सेप्ट नजर आते हैं। ठीक है भैया, चलो अब ये आपने लगा लिया, ये आपने बेसिक तरीका से लगाया। अब समझो कि इसी को हम अपने ट्रिक से भी लगा सकते थे, जो Pipe एंड टंकी में हम ट्रिक यूज करते हैं उस ट्रिक से भी इसको लगा सकते थे। क्या होती है हमारी ट्रिक? टोटल काम है 120 यूनिट, 8 मिनट के बाद, बाद वाला कॉन्सेप्ट, बाद वाले के लिए मैंने कहा था कि अगर कोई इतने मिनट बाद काम छोड़ के चला जाए तो उसके काम को माइनस कर दो, बस ये बाद वाला कहानी है। 8 मिनट के बाद पहली Pipe को बंद कर दिया जाता है, उसको 8 मिनट भी ना चलने दो। ए का 8 मिनट का काम कितना है? ए का 1 मिनट का काम है तो 8 मिनट का, 8 मिनट का 8 पचे 40, ए का 1 मिनट का 5 है तो 8 मिनट का 40, इसमें से माइनस करेंगे 80 बचेगा। ये आपने किसको माइनस किया? ए का 8 मिनट का। ठीक है भैया, इसको कौन करेगा? बी करेगा। यानी 80 को बी को करने में कितना समय लगेगा? 80 बटे बी की एफिशिएंसी कितनी है? 4 की, 4 के हिसाब से कितना समय लग जाएगा? 20 मिनट। 20 मिनट तो ये पूरा समय है। आपसे बोला है टंकी को पूरा भरने के लिए केवल दूसरे Pipe का पूछा है, तो उसमें से ये 8 मिनट आपको माइनस करना होगा। ये सारा कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाया है, यानी 12 मिनट इसका राइट आंसर बनेगा। 12 minute is the right answer. ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको टाइम एंड वर्क में सिखाया, वही कॉन्सेप्ट यहां पे चल रहा है। जिसने टाइम एंड वर्क सीखा है मुझसे उसको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन देखो, दो नल अलग अलग किसी टंकी को 20 मिनट और 60 मिनट में भर सकते हैं। ये देखो, ए नाम का है जो इसको 20 मिनट में भरता है, बी नाम का है जो इसको 60 मिनट में भरता है, है ना भैया? 20 मिनट 60 मिनट, एलसीएम बोलो तो 60 आएगा। इफिशियंसी बोलो, दोनों फिलअप कर रहे हैं तो दोनों के साथ प्लस है, 20 से ये 3 बार, 60 से ये 1 बार, ठीक है भैया। 10 मिनट तक दोनों को खोला जाता है, उसके बाद पहले नल को बंद कर दिया जाता है। सेम कॉन्सेप्ट सेम ट्रिक से लगाएंगे। 60 यूनिट है पूरा काम, 60 यूनिट है पूरा काम। 10 मिनट के बाद 10 मिनट के बाद पहले नल को क्लोज कर दिया जाता है। पहला नल कौन सा है? ए वाला। ए का 10 मिनट का काम कितना होगा? ए का 1 मिनट का काम है 30, तो 10 मिनट का काम ए गुणे में 30। इसको बंद कर दिया गया, इसके काम को माइनस कर देंगे, यानी 30 बचा ना, 60 में से 30 को माइनस कर देंगे तो 30 बचा। अब इस काम को कौन करेगा? आपने एक काम को हटा दिया, यानी इसको करने वाला है बी, यानी इसको भरेगा बी। 30 काम, 30 यूनिट को भरने के लिए बी को कितना समय लगेगा? एक के हिसाब से भरने में 30 मिनट का लग जाएगा। आपसे क्या बोला है? पहले नल को बंद कर दिया जाता है, कितने मिनट बाद टंकी पूर्णतया भर जाएगी? कितने मिनट बाद? तो 10 मिनट तो ये चला ही चला है, उसके साथ भी बी काम किया था, तो 10 मिनट इसमें से माइनस कर देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा? 20 मिनट। ये वाली ट्रिक मैंने आपको सिखाई है टाइम एंड वर्क में, वही वाली ट्रिक चल रही है। तो 20 minute is the right answer for this one, 20 minute is the right answer for this one, 20 minute आएगा भैया। बात समझ में आ रही है ना? एकदम इजी सा कॉन्सेप्ट है। देखो ऐसे भी कर सकते थे, एक तो ये तरीका लगा लिया, दूसरा तरीका आप ये भी लगा सकते थे। अच्छा 60 है ना, 60 है ना, देखो 60 है। अब दूसरा तरीका समझो, 10 मिनट तक दोनों खोले जाते हैं, 10 मिनट तक दोनों मिला के 10 मिनट चले, 3 और 1 मिला के 4, 4 ने 10 मिनट चला यानी कि 40 चला, 40 इसमें से माइनस करो 20 बचा हुआ है। अब ए छोड़ दिया तो इस बी को भरने में बी को कितना समय लगेगा? 20 को भरने में, तो बी 1 के हिसाब से भरेगा, यानी इसको 20 मिनट लग जाएगा। ये भी तरीके से आप लगा सकते थे। बात समझ में आ रही है? देखो 60 काम था टोटल, 10 मिनट तक दोनों चले हैं, तो 10 मिनट तक यानी कि 3 ये चला है, 1 ये चला, 10 मिनट में कितना भरेंगे? तो 3 1 मिला के 4, तो 1 मिनट में 4, तो 10 मिनट में 40, 40 भर देंगे, 40 घटाएंगे 20 बचेगा। 20 चूंकि ए छोड़ देता है, ए चूंकि बंद कर दिया जाता है, ए को बंद कर दिया जाता है, तो बी इसको 1 के हिसाब से भरेगा, 20 को भरने में 20 मिनट लगेगा। अगला क्वेश्चन देखो, नल ए और नल बी किसी टंकी को 12 मिनट और 15 मिनट में भर सकते हैं, दोनों नल इकट्ठे खोल दिए जाते हैं, फिर नल ए को 3 मिनट बाद बंद कर दिया जाता है, तो नल बी भरने में और कितना समय लगेगा? आसान सवाल है भैया, एकदम वैसा का वैसा ही है। ये 12 मिनट है, ये 15 मिनट है, दोनों एक साथ चलते हैं, फिर नल ए को 3 मिनट के बाद बंद कर दिया जाता है। लगा लेना, एकदम डिक्टो कॉपी पे सवाल है। देखो दो नल ए और बी टंकी को 15 और 20 घंटे में भर सकते हैं, तीसरा नल भरी टंकी को 25 मिनट में खाली कर सकता है। प्रारंभ में तीनों नलों को खोल दिया जाता है, 10 घंटे बाद सी को बंद कर दिया जाता है, टंकी कितने समय में भरेगी? बहुत अच्छा सवाल है, देखो ध्यान से।
ए करता है, बताओ, ए भर रहा है 15 में, बी भर रहा है 20 में। अच्छा ये दोनों भर रहे हैं तो दोनों पॉजिटिव साइन के साथ होंगे। मैंने आपको सिखाया था पहली क्लास जाके टाइम एंड वर्क किसी को, मैंने क्या बताया था, अगर दोनों भर रहे तो दोनों पॉजिटिव में होंगे, तो ये दोनों हमारे पॉजिटिव में होंगे। जबकि सी वाला इंपटाइड the tank लिखा हुआ है, सी भरी टंकी को 25 मिनट में खाली कर सकता है, ये इंपटाइड the tank है, यानी कि 25 मिनट में इंपटाइड कर रहा है। यहां से बताओ इनका एलसीएम कितना आएगा, आप बताओ इनका एलसीएम कितना आएगा, 15 20 15 20 4 3 12, 12 25 60, 60 और एक और 5 है, 300 आ जाएगा। तो इसका कितना आएगा 20, इसका कितना आएगा, एफिशिएंसी बताओ, 20 से ये 15 और इसका कितना आएगा 25 से ये 12, ठीक है ना, 12 आ गया यहां से, ये इनकी एफिशिएंसी आ गई। आगे क्या बोला है, जैसा जैसा बोला वैसा वैसा करो। कह रहा है कि देखो टोटल काम आपके पास कितना है, अच्छा ये खाली कर रहा है तो ये माइनस में रहेगा, इस बात को मत भूलना। तीसरा वाला टैप खाली कर रहा है, बाकी दोनों प्लस में रहेंगे क्योंकि दोनों भर रहे हैं, ठीक है ना भैया। देखो आपके पास 300 यूनिट काम है, ठीक है, 300 आपको पूरा टंकी को भरने में 300 का यूनिट का काम, मतलब 300 यूनिट पानी आपको भरना है। अब क्या है कहानी में कि प्रारंभ में तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है, तीनों नलों को आप खोल रहे हो, अगर तीनों नलों को खोल रहे हो तो फिर होगा क्या जरा बताओ। ये 20 और 15 तो भरेंगे, यानी 35 भरेंगे, लेकिन 12 खाली होगा, 35 में से 12 खाली होगा, ऐसा आपसे कहा है। देखो ध्यान से, 20 और 15 दोनों भरेंगे तो 35 भरेगा, लेकिन ये उसमें से 12 खाली करेगा। अगर तीनों को अगर आप एक साथ खोलोगे तो फिर कितना आ जाएगा, 20 15 कितना होता है, 20 15 35, उसमें से 12 खाली होगा, यानी कि प्लस में 23 आया है। तो ऐसा उन्होंने कितना मिनट किया, उन्होंने 10 घंटे के बाद उन्होंने 10 घंटे तक ऐसा काम किया। तो 23 में 10 घंटा करेंगे तो कितना करेंगे, 230 यूनिट भर देंगे, 10 घंटे तक 230 यूनिट भर देंगे, कितना बचेगा, 70 बचेगा, 70 बचेगा। इसके बाद कह रहा है आपको कि फिर सी को बंद कर दिया जाता है। इसके बाद अब सी को क्लोज कर दिया गया, मतलब अब दोनों खाली भरने वाले हैं, कोई खाली करने वाला नहीं है, ठीक है ना, ये दोनों खाली भरने वाले रहेंगे और भी। अब इस 70 यूनिट को केवल A plus B करेंगे तो टोटल A plus B का 20 और 15 मिला के 35 होता है, तो 35 के हिसाब से 2 मिनट और लग, 2 घंटे और लग जाएंगे। आपसे कहा है कि टंकी कितने समय में भरेगी, पूरा समय आपको बताना है। तो देखो भैया 10 घंटे यहां काम किए हैं, 10 घंटे तक तीनों खुले हुए थे, ये 10 आवर्स का काम है, है ना, ये 10 आवर्स का काम है, और ये जो है 2 घंटा और आया, यानी टोटल मिला के कितना हो जाएगा, 12 घंटा। एकदम इजी सवाल बन गया। बताओ इंटरेस्टिंग और इजी बना कि नहीं बना। चलो अगला देखो, अगला देखते हैं भैया, अगला देखो, दो नल टंकी को 12 और 15 घंटे में भर सकते हैं, एक अन्य नल भरी टंकी को 6 घंटे में खाली कर सकता है। पहले दोनों नलों को खोल दिया जाता है, तीसरे नल को 5 घंटे बाद खोला जाता है, तो टंकी कितने घंटे में खाली हो जाएगी? भैया अच्छा सवाल, एकदम कॉपी पे सवाल है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है इस सवाल में। जल्दी बताओ, एकदम वैसा का वैसा ही है। यहां से देखो ध्यान से, ए भर रहा है 12 में, बी भर रहा है 15 में, और ये दोनों फिलअप कर रहे हैं तो दोनों प्लस के साथ जाएंगे, ठीक है। जबकि तीसरा नल सी जो है वो 6 घंटे में खाली करता है, तो ये इफिशियंसी इसकी खाली करने की है, तो ये 6 जो कि माइनस में रहेगा। 12, 6 और 15 का एलसीएम बोलो आप, तो आप बोलोगे 12, 6, 15 का एलसीएम आएगा 60 यूनिट। यहां से बताओ इफिशियंसी निकालेंगे, इफिशियंसी बताओ कितना आएगा, 12 से ये 5 बार, 15 से ये 4 बार और 6 से ये 10 बार। ये दोनों भर रहे हैं, ये दोनों फिलअप कर रहे हैं, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, खाली कर रहे हैं, ठीक है। चलो, यदि पहले क्या बोला है कि यदि पहले दो नलों को खोल दिया जाता है और तीसरे नल को 5 घंटे बाद खोला जाए तो टंकी कितने घंटे में खाली हो जाएगी? इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टिंग है सवाल, इंटरेस्टिंग है भैया, समझो ध्यान से। यहां पे अब जरा इफिशियंसी को ध्यान से देखो, ये 5 की इफिशियंसी प्लस में है, इसकी 4 की इफिशियंसी, मतलब एक घंटे में ये 5 यूनिट भरेगा और एक घंटे में 4 यूनिट भरेगा। अच्छा, अगर ये दोनों मिलके भरते तो कितना भरते, 5 4 मिला के 9 भरते, 9 यूनिट भरते एक घंटा में। लेकिन जो सी वाला है वो तो एकलौता बेचारा 10 के हिसाब से खाली कर रहा है। जैसे मान लो ये कोई टंकी है आपकी, इधर से इधर से दो टैप लगे हुए हैं ऐसे ऐसे, ये भर रहा है मान लो 5 लीटर एक मिनट में, ये भर रहा है मान लो 4 लीटर एक मिनट में, ये दोनों भर रहे हैं तो दोनों प्लस में है। एक तीसरा Pipe नीचे लगा हुआ है सी नाम का, जो इसको -10 के हिसाब से खाली करेगा, कहेगा तुम 5 4 9 भरो मैं 10 खाली करूंगा। अच्छा बताओ, अगर ऐसा करेगा तो पानी भर पाएगा? नहीं भर पाएगा। यानी कि अब सवाल में जो ट्विस्ट है, जो कहानी है, उसको देखते हैं। क्या कहा है कहानी, कह रहा है यदि पहले दोनों नलों को खोल दिया जाए और तीसरे नल को 5 घंटे बाद खोला जाए, मतलब पहले दो नल यानी A plus B कै घंटा काम किए हैं, A plus B कितने घंटा काम किए हैं, 5 घंटा काम किए हैं, तो 5 घंटा। A plus B का काम बताओ, 9 गुणे में 5, 9 पचे 45, 45 यूनिट पानी भर दिए हैं। फिर उसके बाद सी तीसरे नल को भी खोल दिया जाता है, 5 घंटे बाद तीसरा नल नहीं खुला हुआ था 5 घंटे तक, खाली पहला और दूसरा, पहले दो नल ही खुले हुए थे, तो खाली पहला और दूसरा जब खुले हुए थे तो 5 घंटे तक खुले हुए थे। अगर पहला दूसरा 5 घंटे तक खुले हुए थे तो 5 घंटे में कितना भरेंगे, ये 5 भरेगा, ये 9 4 भरेगा, दोनों एक घंटे मिला के 9 यूनिट भरेंगे, तो 5 घंटे में 45 यूनिट भर गए।
अब इसके बाद क्या किया गया कि A plus B और उसके बाद माइनस में C कर दिया गया, मतलब तीसरा वाला भी नल खोल दिया गया 5 घंटे के बाद, इसको भी खोल दिया गया। तो आपको कितना समय लगेगा खाली करने में, जरा देखो, ये 5 भर रहा है, ये 4 भर रहा है और ये माइनस में 10 हो रहा है, यानी कि 45 बटे में -1 आएगा। -1 के हिसाब से खाली करेगा तो 45 घंटा लग जाएगा खाली करने में, 45 घंटा। माइनस जो साइन है वो ये हमें शो करता है कि टंकी खाली हो रही है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, 45 घंटा आ जाएगा भैया। बताओ, अच्छा सवाल है। <laughs> अच्छा सवाल इसलिए है क्योंकि थोड़ा सा दिमाग लगाना है। एक चीज मैं आपको बताऊं, जिसको टाइम एंड वर्क नाम का कॉन्सेप्ट क्लियर है उसे Pipe एंड टंकी में कोई समस्या नहीं होगी, एकदम आप धुआं की तरह सवाल लगाओगे। बस यही बात याद रखना कि भरना बोलेगा तो प्लस यूज करना है, खाली करना बोलेगा तो माइनस यूज करना है। चलो अगला सवाल देखो। Two pipes P and Q can fill the cistern in 12 hour and 15 minutes respectively. Both are open together, but at the end of 3 minutes P is turned off. In how many minutes more the Q will cistern? अच्छा, ऐसा बड़ा अच्छा सवाल है। यहां से देखो, जो P नाम का है वो उसको फिलअप कर रहा है, कितने में फिलअप कर रहा है आप बताओ? 12 आवर में, 12 मिनट में, और ये 15 मिनट में, मतलब ये 12 में है और जो Q है ये 15 में है, ठीक है, ऐसा बोला है आपसे, ठीक है भैया। अब इन दोनों का एलसीएम बताओ आप, 12 our 15 our का एलसीएम बताओ कितना आएगा। आप कहोगे सर 12 our 15 our का जो लसपा आएगा वो कितना आएगा, 60 आएगा, यानी कि ये 5 आया इसकी इफिशियंसी और इसकी इफिशियंसी 4 आई। अब आपसे क्या बोला, दोनों Pipe को एक साथ खोल दिया जाता है परंतु 3 मिनट बाद P को बंद कर दिया जाता है, तो Q द्वारा कितना ज्यादा समय लिया जाएगा, ऐसा आपसे बोला है। अब यहां से देखो, समझो ध्यान से, 60 यूनिट था, दोनों Pipe एक साथ, ये दोनों फिलअप ही कर रहे हैं, याद रखना दोनों फिलअप में है, दोनों भर रहे हैं, दोनों Pipe एक साथ खोल दिया जाता है, 3 मिनट के बाद P को बंद किया जाता है, यानी कि P plus Q जो है वो 3 मिनट तक अग्रसर है। कितने मिनट तक? 3 मिनट तक। तो 3 मिनट में P plus Q कितना भरेंगे, 5 4 मिला के 9, तो 9 गुणे 3 27, इसमें से माइनस करेंगे 27, बताओ कितना आएगा, 33 आएगा। कितना आएगा, 33 यूनिट बचा है, 33 यूनिट बचा है। इसके बाद कह रहा है 3 मिनट के बाद P को बंद कर दिया जाता है, P stop है, P खत्म, P बंद कर दिया गया। तो बताइए Q द्वारा कितना समय अधिक लिया जाएगा, ठीक है, Q द्वारा कितना समय अधिक लिया जाएगा। अब यहां से समझो कि इसको कौन भरने वाला है, इसको Q भरने वाला है। कौन भरने वाला है, क्योंकि P को तो आपने बंद कर दिया है, तो 33 को भरेगा Q। Q की एफिशिएंसी 4 है तो 4 से भाग कर देंगे तो कितना बार में जाएगा, 4 अड़े 32, 1 बटे में 4, इतना मिनट लगेगा।
4 से ही 1/4 मिनट। अच्छा सवाल है एकदम, समझो एकदम इजी कॉन्सेप्ट है यार कि टोटल काम है 60 यूनिट, P और Q को 3 मिनट तक चलाया गया तो P plus Q गुणे में 3 कर देंगे तो P plus Q की एफिशिएंसी 5 4 मिला के 9 है तो 9 तिरिक 27 यूनिट भर देंगे, 27 यूनिट भर दिए तो 33 यूनिट ये रिमेनिंग है, 33 यूनिट बना है। अब P को आपने क्लोज कर दिया, P का काम खत्म हो गया है, तो यानी इसको कौन भरेगा, Q भरेगा। 33 को भरने में Q को कितना समय लगेगा, 4 के हिसाब से भर रहा है तो कितना समय लग जाएगा, 4 से भाग कर देंगे, आ जाएगा आंसर। अगला देखो, Pipe A can fill the tank in 4 hour, pipe B can fill it in the 6 hour if they open it alternately. अच्छा, alternate वाला क्वेश्चन आ गया है। And if pipe A is opened first then in how many hour the tank shall be full. अब समझो ध्यान से, बहुत अच्छा सवाल है यहाँ पे कि Pipe A नाम का जो टैंक है वो 4 आवर में भर रहा है, Pipe B नाम का जो टैंक है वो 6 आवर में भर रहा है। देखो पूरा टाइम जो टाइम एंड वर्क का कॉन्सेप्ट लगता है ना, वही सारे कॉन्सेप्ट लगते हैं। जैसे Pipe एंड टंक, जैसे टाइम एंड वर्क में दूसरा कॉन्सेप्ट क्या था कि कोई व्यक्ति काम छोड़ के चला जाए, इस तरह का कॉन्सेप्ट था। इसमें भी वही था कि कुछ समय के बाद टैप को बंद कर दिया जा रहा था, फिर ओपन किया जा रहा था, वही कॉन्सेप्ट था। फिर उसमें क्या था, एकांतर वाले कार्य थे, इसमें भी देखो एकांतर वाले आ गए हैं। चलो देखते हैं, एलसीएम बोलो इनका 12 आएगा, तो इसकी इफिशियंसी बताओ, इसकी इफिशियंसी 3 है और इसकी इफिशियंसी 2 है। बात समझ में आई? समझते रहो ध्यान से कॉन्सेप्ट को, सवाल को समझना कॉन्सेप्ट को समझना दोनों जरूरी है। आप समझिए क्या बोला है, कह रहा है कि एक 4 घंटे में, बी 6 घंटे में, यदि वे एक एक घंटे के लिए खोले जाते हैं और यह क्रम लगातार चलता है, यदि Pipe ए पहले खोला जाता है, ए को पहले खोला जाता है और वो एक एक घंटे के लिए, यानी कौन सा सवाल बन गया, बारी बारी वाला, याद है ना बारी बारी वाला, तो बारी बारी वाला सवाल बन गया है। ठीक है भैया, और SSC CGL 2015 में आया था। चलो देखते हैं, ध्यान दो। देखो बारी बारी है तो पहले ए खोला गया फिर बी, यानी दोनों मिला के कितना 5 यूनिट भरेंगे और 2 दिन लगेगा, वो सभी को पता है। तो 12 के हिसाब से अभी आपको बताऊंगा, एक ट्रिक भी याद दिलाऊंगा, समझना, अभी रुक जाओ। 12 के हिसाब से आप बताओ, 12 के हिसाब से 2 और 3 मिला के 5 राउंड, एक राउंड में 5 काम, तो कितना राउंड चलेगा आप बताओ, राउंड वाला याद होगा तो 2 राउंड, 2 राउंड, एक राउंड में कितना दिन, 2 पर्सन है तो 2 दिन, 2 दिन, यानी 2 दूनी के 4 दिन हो गए यहां पे। काम कितना हुआ, 5 दूनी के 10 काम हुआ, ये काम हो गया तो इसकी कहानी खत्म, अभी भी 2 काम रिमेनिंग बचा हुआ है। याद है ना अल्टरनेट वाला कॉन्सेप्ट, अल्टरनेट वाला कॉन्सेप्ट याद है ना? देखो भैया, देखो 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 देखो, अल्टरनेट वाला कॉन्सेप्ट क्या था कि पहले ए आएगा काम करने, फिर बी आएगा काम करने, एक दिन ए आएगा एक दिन बी आएगा, तो एक दिन ए एक दिन बी, मतलब दोनों इसी तरह चलेंगे। तो एक बार में दोनों मिलके काम कितना करेंगे, तो 3 2 मिला के 5 काम करेंगे एक बार में। और दिन कितना लगेगा, एक दिन ए एक दिन बी, यानी 2 दिन लगेगा। तो 5 काम के हिसाब से एक बार में वो 5 काम कर रहे हैं, तो इस तरह से वो कितनी बार आएंगे काम करने, तो टोटल काम है आपके पास 12, 12 को हम 5 से भाग दिया तो हमें पता चला 2 बार आएंगे काम करने, 2 राउंड मतलब कि 2 बारी, 2 बारी काम करने दोनों आएंगे। एक बारी में दोनों को लग रहा है 2 दिन, तो 2 बारी में दोनों को लगेगा 4 दिन। 2 बारी में काम कितना करेंगे, 5 दूनी के 10 ही काम किए, अभी भी 2 काम आपका रिमेनिंग बचा हुआ है, 2 काम अभी भी आपके पास शेष बचा हुआ है। अब 2 राउंड खत्म हो गया, अब तीसरा राउंड शुरू होगा। तो तीसरा राउंड में जिसने काम की शुरुआत की है ए, वही काम करने आएगा। तीसरा राउंड में ए ही काम करने आएगा। 2 काम बचा हुआ है, ए एक दिन में 3 काम कर सकता है, तो इसे 2/3 दिन लग जाएंगे। टोटल टाइम आपसे पूछा है, टोटल टाइम 4 दिन यहां, 2/3 दिन यहां, तो 4 सही 2/3 दिन इसका आंसर बनेगा। दिन नहीं, किसमें दिया है, घंटा में दिया है ना, हार में आंसर बनेगा, ठीक है ना। ये भी आपका हार में होगा, ये 4 आवर, ठीक है। तो 4 से ही 2/3 घंटा, ये इसका आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर चौथा बी वाला। अच्छा है, एकदम अल्टरनेट वाला कॉन्सेप्ट है, कुछ भी अलग नहीं है। अगला देखो, Pipe ए और पाइप बी लगे हुए हैं, ये 20 मिनट भरता है, ये 30 मिनट भरता है। ए और बी बारी बारी से काम करते हैं, एक एक मिनट के लिए खोला जाता है, तो टंकी कितने मिनट भर जाएगी। एकदम वैसा का वैसा सवाल है, लगा लोगे भैया। ये 20 मिनट इसका समय दिया, 30 मिनट इसका समय दिया, 20 30 मिला के 60, एक राउंड में हुआ 5, 5 के हिसाब से 60 में 12 राउंड आएगा, 12 दूनी के 24 हैं। अच्छा ये खाली वाला दिया, सॉरी सॉरी सॉरी, यहां से देखो, ए करता है 20 में, ये प्लस में है 20, बी करता है 30 में, ये माइनस में है, क्योंकि ये खाली कर रहा है ना, 30 मिनट में खाली कर रहा है और ये भर रहा है। एलसीएम बोलो 60 आएगा, इफिशियंसी 20 से भाग करेंगे तो प्लस में 3 आया और ये माइनस में 2 आया। दोनों एक दिन में कितना काम करेंगे आप मेरे को बताओ, इजी सवाल है यार। देखो ये 3 भरेगा, 2 खाली करेगा, मतलब +1 की इफिशियंसी आई कितना दिन में, 2 दिन में, 2 दिन में +1 भरेंगे ये, तो 60 काम करने के लिए +1 के हिसाब से कितना राउंड आना पड़ेगा, 60 दिन आना पड़ेगा, यानी कि 60 राउंड आना पड़ेगा। और एक राउंड में 2 दिन है तो 60 राउंड बराबर में 120 दिन तो यहीं लग जाएगा। सॉरी मिनट में है ये, मैं दिन में क्यों चल रहा हूं मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है ना, ये मिनट में है, ये भी मिनट में है, ठीक है भैया। और काम कितना हुआ, ये 60 काम पूरा खत्म, कुछ भी काम नहीं बचा है, यानी इसका आंसर 120 मिनट आएगा। खाली वाला है तो क्या हुआ, कॉन्सेप्ट तो वही लगना है ना, कुछ भी कॉन्सेप्ट अलग नहीं लगना है। अगला देखो, 3 नल एबीसी टंकी को 12, 15 और 20 में भर सकते हैं। यदि नल ए पूरे समय के लिए खुला रहा और बी और सी बारी बारी एक एक घंटे के लिए खोले जाते हैं तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। देखो यहां समझो, ए भर रहा है 12 में, बी भर रहा है 15 में और सी भर रहा है 20 में। तीनों भर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। एलसीएम बोलो 60, यहां से इफिशियंसी बोलो 12 से 5 बार, 15 से 4 बार और 20 से 3 बार। तीनों भर रहे हैं तो तीनों प्लस में है, इसलिए कुछ सोचना नहीं है। कह रहा है कि ए पूरे समय के लिए खुला है, मतलब ए तो रहेगा ही रहेगा ए, और बी और सी बारी बारी एक एक घंटे के लिए खोले जाते हैं, मतलब बी और सी बारी बारी, ए तो रहेगा ही रहेगा, एक बार ए प्लस बी रहेगा, अगली बार ए प्लस सी रहेगा, ऐसे भरेंगे। और इस तरह के सवाल मैंने टाइम एंड वर्क में आपको कराए हैं। तो ए प्लस बी जब भरते हैं तो 5 4 9 भरते हैं, और जब ए प्लस सी भरते हैं तो 5 3 8 भरते हैं। एक कितने में है, घंटा में है ना, एक घंटा इसको लगता है, एक घंटा इसको लगता है, मतलब 2 घंटे में, यहां से देखो 2 घंटे में काम कितना हुआ, 8 और 9 मिला के 17 काम हुआ। 2 घंटे में 17 काम हुआ। टोटल काम कितना है 60। 60 में 17 के हिसाब से 17 तिया 51, कितना राउंड आएगा आप बताओ? तो आप कह दिए सर 3 राउंड आएगा, 3 राउंड। एक राउंड में 2 घंटा है, ये एक राउंड की कहानी है, ये एक राउंड की पूरी कहानी है भैया। एक राउंड में 2 घंटे का समय है, तो 3 राउंड में 3 दूनी के 6 घंटा तो यही हो गया, 6 घंटा यही हो गया। काम कितना, 17 तिया 51, काम खत्म। कितना काम बचा है, 9 काम अभी भी रिमेनिंग बचा हुआ है, क्योंकि टोटल काम आपके पास 60 था तो अभी भी 9 काम आपके पास बचा हुआ है। अब मेरे को एक बात बताओ कि इस 9 काम को कौन करने आएगा? तो आपको हो गया सर इसको ए करने आएगा। क्यों? क्योंकि ए ही ना, ए नहीं आएगा, ए प्लस बी आएंगे ना, क्योंकि स्टार्टिंग में ए प्लस बी आए थे। तो 9 काम करने के लिए ए प्लस बी को 9 के हिसाब से करते हैं, ए प्लस बी का एफिशिएंसी 9 का है, तो यानी 1 घंटा और लग जाएगा। टोटल कितना समय आ गया, 6 घंटा यहां, 1 घंटा यहां मिला के 7 घंटे का टोटल समय लगेगा। पूरा टाइम एंड वर्क का कॉन्सेप्ट है। जिसने अगर मान लो आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनको नहीं समझ में आ रहा होगा कि सर ये कैसे कर रहे हो, तो एक बार आप मेरी टाइम एंड वर्क की पूरी क्लास देख लो। 8 से 9 क्लासेस है टाइम एंड वर्क में, जाके एकांतर वाला ढूंढो, एकांतर वाले में इस तरह के सवाल कराएं या छोड़ने वाले में इससे पीछे टाइप के सवाल कराएं। अगला देखो क्या बोला है आपसे। बोला है कि दो Pipe किसी टंकी को पानी से भरते हैं, ए और बी एक साथ मिलकर 36 मिनट भरते हैं। यदि ए 30 मिनट बाद Pipe बी को बंद कर दिया जाता है, टंकी 40 मिनट भर जाती है, बी अकेला इस टैंक को कितने समय में भरेगा? चलो देखते हैं। ए और बी एक साथ मिलकर 36 मिनट में भरते हैं। देखो ऐसा सवाल भी आप लगा चुके हो टाइम एंड वर्क में। ए और बी 36 मिनट भरते हैं। यदि 30 मिनट पानी भरने के बाद बी को बंद कर दिया जाता है तब टंकी 40 मिनट में भरती है। अच्छा एक बात बताओ मेरे को, दोनों कितने में भरते हैं? 36 मिनट में भरते हैं। 30 मिनट भरने के बाद बी को बंद कर दिया गया। अच्छा, 36 मिनट में भर रहे थे, 30 मिनट आपने भरा है, यानी कि अभी भी 6 मिनट का काम बचा था। यानी कि अगर A plus B भरते तो 6 मिनट लगता, A plus B भरते तो 6 मिनट लगता, ठीक है। तो कह रहा है कि 30 मिनट के बाद Pipe बी को बंद कर दिया जाता है, तब टंकी 40 मिनट में भरती है। यानी कि तब जब 30 मिनट में Pipe बी को बंद कर दिया जाता है तो टंकी 40 में भरती है, मतलब कि 30 मिनट में 36 मिनट में भरना था, 30 मिनट चलाने के बाद 10 मिनट एक्स्ट्रा लगा तभी तो 40 में। अच्छा, बी को बंद कर दिया गया तो ये 10 मिनट एक्स्ट्रा भरा कौन है? ए भरा है, यानी कि ए ने 10 मिनट एक्स्ट्रा भरा है। ये वाली लाइन अगर समझ में आ गई तो पूरा सवाल आ जाएगा। और टाइम एंड वर्क में इस तरह का सवाल कराया है इसी पैटर्न पे। क्यों मैं आप लोगों को बोल रहा हूं, मैं आपको बार बार एक ही बात कह रहा हूं कि पूरे टाइम एंड वर्क का ही कॉपी पेस्ट चैप्टर है, कुछ भी अलग नहीं है इसमें। पूरा कॉन्सेप्ट, पूरा रूल, पूरा एवरीथिंग टाइम एंड वर्क का लगता है। जिसको टाइम एंड वर्क आता है उसी को Pipe एंड टंकी आएगा, ये मैं आज आपको लिख के दे देता हूं। जिसको टाइम एंड वर्क नहीं आता उसको Pipe एंड टंकी नहीं आएगा। तो जिस भी बच्चे को अगर कोई कंफ्यूजन लग रही है कि ये मैं बात कैसे लिख दे रहा हूं, ये एफिशिएंसी वाले में जाके मैंने देखो आपको ऐसे सवाल कराए हैं मैंने, जिस भी बच्चों को कंफ्यूजन लग रही भैया वो प्लीज जाके उस टाइम एंड वर्क की प्लेलिस्ट में जाओ, मैथ्स डिजिटल प्लेलिस्ट में जाओ, वहां पे टाइम एंड वर्क की सारी क्लासेस पड़ी हुई हैं, उनको देखिए दोबारा, तब आपको आएगा। अब यहां से देखो, अच्छा कॉन्सेप्ट यहीं से समझ लो। 36 मिनट में भर सकते थे, 36 मिनट में भर सकते थे, परंतु 30 मिनट के बाद बंद कर दिया गया, यानी कि 6 मिनट का काम बचा हुआ है। 6 अगर A plus B भरते तो 6 मिनट में भर देते, B को बंद कर दिया गया, B stop यानी A बचा हुआ है, तब टंकी को भरने में 40 मिनट लगता है, यानी कि 30 मिनट तो भरे ही भरे थे, 10 मिनट और एक्स्ट्रा लग रहा है, यानी उस 10 मिनट में किसने भरा होगा? A भरा होगा। बस यही है कहानी। यहां से 6A बराबर में 6A, 6A plus में 6B equals to में 10A, यहां से A उधर चला जाएगा तो 4A बराबर में 6B। यहां से बताओ A बटे B कितना आ जाएगा? A बटे इसने इसने काट दिया, ये दो बार में तीन बार में, तो 3/2 आ जाएगा। टोटल काम बता दो आप, टोटल पानी, टोटल टंकी को भरने में टोटल वर्क जो निकालते थे, 3 और 2 मिला के 5 और 36 में भरते हैं तो 36 गुणे में 3 2 मिला के 5, 36 पचे 180, 180 है। अब कह रहा है कि इस टैंक को अकेला Pipe बी का पूछा है, बी की एफिशिएंसी है 2, तो बी इसको भरने में कितना समय लगेगा? 180 यूनिट टोटल काम है आपका, और बी की एफिशिएंसी है 2 की, तो 180 यूनिट भरने में 2 के हिसाब से इसको कितना समय लग जाएगा? 90 मिनट या 90 मिनट का समय लग जाएगा, यही आपसे पूछा था, तो 90 minute is the right answer.
बात समझ में आ रही है? 90 minute is the right answer. तो यहां से आपका आंसर बन गया 90 मिनट। ऐसे ही सवाल बनते हैं एग्जाम में। बात समझ में भाई? तो अभी ये Pipe and tanki की दूसरी क्लास थी, इसके बाद और भी क्लासेस आपको आएंगी Pipe and tanki की, जिसमें और भी वैरायटी ऑफ क्वेश्चन देखेंगे। तो आज के लिए हम इतना ही फिनिश करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जम के शेयर कर देना और लाइक कर देना वीडियो को। मिलते हैं कल ठीक शाम को 7 बजे, और दोपहर को 2 बजे एडवांस मैथ की क्लास चल रही है, तो उसको भी देखना मत भूला करो, ठीक है। Thank you, enjoy, love you all, जय हिंद।